दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर। आज वाली इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके एंड्रॉयड से जुड़ी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। दोस्तों अगर आप किसी भी कंपनी का कोई भी सिम कार्ड यूज कर रहे हैं और आपको आपके फ़ोन पर कुछ इस तरह का एरर देखने को मिलता है साइन इन टू नेटवर्क, तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप किस तरह से कर सकते हैं कंप्लीट जानकारी आपके साथ शेयर करने वाला हूं। यहां पर मैं कुछ स्टेप्स आपको बताऊंगा जिनको अगर आप फॉलो करते हैं तो आपकी जो प्रॉब्लम है हंड्रेड एंड वन परसेंट सॉल्व होने वाली है। तो ज़्यादा समय नहीं गंवाते हुए स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। आपको दोस्तों सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको ऊपर ही एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है SIM card and mobile network, आपको इस पर क्लिक करना है, जिसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। उसके बाद दोस्तों आप जिस भी कंपनी की सिम यूज करते हैं आपको इस पर टैप कर देना है। यहाँ आने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह के ऑप्शंस आ जाएंगे, जैसे access point name, preferred network type, mobile network, use VoLTE. तो आपको एक्सेस पॉइंट नेम पर क्लिक करना है और इसको नीचे से रीसेट कर देना है। फिर आपको एक स्टेप बैक आना है, प्रीफेड नेटवर्क टाइप पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों मैक्सिमम जो भी आपके फ़ोन के अंदर ऑप्शन है two G, three G, four G, five G, आपको उसको सेलेक्ट करना है। फिर आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यूज वोल्टी, तो इस वाले ऑप्शन को भी आपको इनेबल रखना है। और एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना है, डाटा रोमिंग को आपको अपने फ़ोन में इनेबल करके रखना है। जैसे कि मैं बैक आकर एडवांस सेटिंग में आ जाता हूँ, डाटा रोमिंग का ऑप्शन मेरे को यहाँ पर दिया गया है, तो यहाँ से मेरे को ऑलवेज सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ से बैक आना है। बैक आ जाने के बाद दोस्तों अगेन हमें अपने फ़ोन की इसी सेटिंग के अंदर जाना है और यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क वाले एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, हमें इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों हमें दो ऑप्शन दिए जाएंगे, या तो हम अपने नेटवर्क को मैनुअली सेलेक्ट कर सकते हैं या हम ऑटोमेटिकली सेलेक्ट कर सकते हैं। तो गाइस जैसे ही हम इस वाले ऑप्शन को यहाँ से डिसेबल करेंगे, नेक्स्ट करके ओके प्रेस करेंगे तो ये मैनुअली सेलेक्ट करने के लिए हमारे नेटवर्क को चला जाएगा। दोस्तों हमारे एरिया में जितने भी हमारे आसपास के जितने भी नेटवर्क अवेलेबल होंगे वो सभी हमारे स्क्रीन पर आ जाएंगे और जिस भी कंपनी का हम सिम यूज कर रहे हैं हमें उस नेटवर्क को सिलेक्ट कर लेना है। ये तो है मैनुअली प्रोसेस। अगर दोस्तों ये सभी नेटवर्क आ जाने के बाद हमें दोबारा से इसको ऑटोमेटिकली सिलेक्ट नेटवर्क इसको दोबारा से इनेबल कर लेना है, जिसके बाद गाइस जो हमारा जो नेटवर्क है वो रजिस्टर्ड ऑन नेटवर्क हो जाएंगे और जो आपकी साइन इन टू नेटवर्क वाली प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन हो जाता है। और एक और बात दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर जियो की सिम पर आपको इस तरह की प्रॉब्लम फेस हो रही है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं, आप अपना फ़ोन को रिचार्ज करवा लीजिए। रिचार्ज खत्म होने के बाद ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो आज वाली इस वीडियो के अंदर मेरे को आपको जस्ट इतना ही बताना था। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई, हमारी वीडियो की हेल्प से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होती है तो एक प्यारा सा कमेंट करिएगा, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends, love you all, take care.